नमस्कार सिलिक टीवी देख रहे हैं आप मैं हो आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की सुरुआत सबसे पहले नज़ा डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर भत्यार रूटबर मामले में भागवपुर पुलिस ने दो अपरादियों को किया गिरफ्तार टीम में सामिल पुलिस कर्मियों को स्स्पी करें के प्रस्कृत ब्यार पुलिस सब्ता के अंतिम दिन रख्ततान स्वीर का भाया जब पुलिस लाइन में रख्तताओं की उंडी लिए प्यम्वियों को भी पिक्री मामले में कुल्पती पर उठ रहे हैं सवाल पुरुपर वपरवारी कुल्पती ने कहा राज़ खुन में होनी चाहिए मामले की चांच चेह सुत्री मांग को लेकर आसा कारी करताओं ने जंगर किया परदर्जन मांग पूरी नहीं होने पर अंदोलन तेज करने की तीचे तावनी और पुलिस ने गुलाब देकर वहां चालोको को संधाया यादा याद नियां हेलमेट बहन कर पाइप चलाने की की अपी अब समाचार विस्तार से भागलपूर के मुजाहिद पूर्थाना छेतर अंतरगत लूट पार्ट और हत्या मामले में भागलपूर पुलिस को बड़ी काम्यावी मिली है गुरुवार को SSP आसिस भारती ने प्रेस कॉन्फरेंस कर मामले का खुलासा किया SSP ने कहा कि 25 जिसंबर धोज्जा उनिस को लूट पार्ट के तोरा अपराधियों ने गोली मार कर एक व्यक्ति की हत्या कर दी थी मामले की चानवीन के लिए सिटीस्पी सुसांत कुमार सरोज के नेकृत में विसेश टीम का गठन किया गया जाज में पाए गए साक्षों के आधार पर पुलिस मुक्ष आरोपी सबोर निवासी आसिस कुमार सिंग उर्फ मानू एवं छोटू उर्फ एचा को गिरफतार कर लिया है एससबी ने कहा कि घटना भी इस्तमाल किये गये बाइक को पुलिस ने जब्त किया है जबकि अन्यारोपियों की गिरफतारी के लिए च्छा बिमारी जारी है प्रेस कॉंफरेंस में CTSP सुसान्त कुमार सरोज एवं CTDSP राजवन सिंग मौचूद थे बहुत ही ब्लाइंड केस था जिसमें उसमें कोई भी साग्सुस ततकाल उससे में उपलब्द नहीं था पर अन्यारोपियों के लिया गया और एक CTSP के ने तुक्रमें एक विशेज स्टिंग अठन किया गया जिसके द्वारा कई सारे CCTV फूटेज वहां पर देखे गये इस घटना में प्रियुक्त मोटर साइकल है सुजुकी जिक्सर उसको घटना के कुछ दिनों के बाद जब्त किया गया जो कि उस CCTV फूटेज में भी जिसको जानकारी मिली थी और इसके बाद अगरतरा मुसंधान करते हुए इस मामले में अभ्युक्त मानू उर्फ आसीज कुमार सिंग जो की सबौर कराने वाला है उसको गिरफतार किया गया है तथा उसके स्विकारुक्ती ब्यां के अधार पर एक छोटु उर्फ एंचा उसको भी गिरफतार किया जो छोटु इन अभ्युक्तों के अलावा और भी कुछ अभ्युक्त हैं जिनकी गिरफतारी के लिए चापे मारी की जा रही है जल्दी उसको भी गिरफतार किया जाएगा इस मामले में जो पुलिस टीम है उसको पुरस्क्रिक किया जाएगा भागःपुर पुलिस केंदर पुलिसर पुलिस सब्का के अंतिम दिन गुरूवार को लहू हमारा जंद सेवा कारेकरम के तहट रखतार सीवीर का आईउचन किया गया व्यार पुलिस की całर से आयोजित रखतातारई सीवीर में ततमाम पुलिस कर्मियों एवंने के पुलिस कर्मियों की जांचकर रखते कत्रित की गई। इस दोरान पुलिस कर्मियों में खासा उत्सा देखा गया। पिछले 22 परवरी से ही चलाया जा रहा है इसी करी में आज जिलास तरी तीन चाहर कमा युदित किया गया। जिसमें सर्पतम पुलिस लाइन में पुलिस कर्मियों पुलिस पजादीकारियों उनके परिजनों के लिए एक हेल्थ चेकप कैम कायोजन किया गया जिसमें कई पुलिस कर्मियों की हेल्थ की जाज की गई है इसके अतरिक्त पुलिस कर्मियों ने इस समाज की सेवा की भावन में ब्लड रोनेट किया गया है पुलिस कर्णियों के दौरा इसके अतरिक्त पुलिस पाटशाला में जो दो कायोध मायोजित किया गया थे जिसमें समाजिक जो बुराहिया हैं जैसे कि शराब के संबंद में या अन्य जो इशुज है उसको लेकर के नुकर नाटक और प्ले का योजन किया गया था पर्चेज एंड सेल कमिटी की अनुमती और बगार टेंडर के कॉपी बेचने के लिए जाँच कमिटी में अब पेंच फस्ता दिख रहा है दरसल टीमब्यू में कॉपी बिक्री का मामला सीनेट की वारसिक बैठक में सिनेटर डॉक्टर मिर्थिंजे सिंग गंगा ने उठाया था जिस पर कुलपती प्रोफेसर अबत के सोराय ने कहा था कि कॉपी कब और कैसे भी की इसकी जांकारी उनके पास नहीं है वहीं इस मामले में जब प्रती कुलपती प्रोफेसर राम यतनपरसाथ से बात की गई तो उन्होंने कहा कि कुलपती के आदेश से ही कॉपी बेची गई है इधर कॉपी बिक्री मामले पर डीमब्यो के पुरो परभारी कुलपती प्रोफेसर चमेंद कुमार सिंग ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं और पुरे मामले की जांच राजभावन से खराने की बात कर रहे हैं मीडिया माधियम से अख़वार से और अन्य माधियम से जानकारी मिले विश्विधियाले में पुरांवी की विक्री होई है और वो विक्री के लिए एक कमीटी में प्रुक्रिया को नहीं अपनाया गया है यह तो एकदम नियों का हुलंग्धन है और इसलिए इस पर कोई ही जदी जांच होती है और जो हमारे बारत्मान प्रभाड़ी कुल्पति हैं उनको प्रभाड़ी कुल्पति को वित्तिये मामलों में ऐसे अधिकार हैं कि नहीं है या भी एक प्रस्णवाचक चिन्न है जदी है भी तो उसको नियमों का उलंग्धन हुआ है बिना सेल्स पर्चिस कमिटी का ही किया गया है और जदी नहीं है तब तो यह तो मामला और यहीं गंभीर बनता है इसलिए ऐसे मामलों के लिए कुल्पति के शंग्यान में बाते आनी चाहिए और उनके द्वारा नियुक्त जांच कमिटी के द्वारा इसके जांच होनी चाहिए बिहार राज्य और राजपत्रित करमचारी महासंद के बैनरतले आसा संयुक्त संगर्जमंच जिरा इकाई की ओर से गुरुआ को भागलपुर जिरादी कारिक कारिया लेके समक् चाहिए और सरकार द्वारा अविलंब महांग पूरी नहीं किये जाने पर अंदोलन तेश करने की बात कही आसाकारी करताओं ने जिलादीकारी कारिया लेके मात्यम से मुझ्यमिंतृ नितीस कुमार के नाम 6-23 का पत्र सौपा आसाकारी करताओं ने कहा कि विगदवर्स आस सरकार दोरान नहीं दिया गया है साथी समझोते का उलंगन करने का आरोप लगाते हुए कहा कि कमिशन खोरी और घ्रष्टाचार के कारण भी आसाकार्यकरता काफी परिसानियों से जूज रही है संयोजी का सुनिता देवी ने कहा कि सरकार दोरी पक्षिया समझोते की सभी सर्थनों को पूरा करे अन्यथा आगे विधान सवा का घेराओ कर अंदोल अंतेज किया जाएगा इस मौके पर जिलास चीप दिनेश राम उप से योजी का सुपरना कुमारी कौसर परवी प्रियंका कुमारी समयत काफी संख्या में आसा कारी करता मौजूद थे इसका डीटेल हर एक पैसे का करूम का हर एक पैसा अलग अलग डीटेल हमलों को मिलना चाहिए वह भी नहीं मिलता है जो प्रदर्शन है अखिल भारते राज सरकारी क्रमचारी महासंति निनल्पा सुत्री मांगों को जो ये मांग पत्र हम बंडे जिलापदादीकारी को महते को सुपेंगे उनके द्वारा प्रदान मंत्री को सनलेक समर्पित किया जाए इसमें छे सुत्री मांग है ठीदारी परथा को बंद करो पुरानी पेंसन को लागो करो आसा कर्मियों को निमीत अस्थापना में लाओ ठीदारी संविधा के कार लेना बंद करो इत्यादी मांगों को लेकर के आज हमें परदर्शन जिला मंत्री के जिलापदादीकारी के आए हुए है सलत गुरगटना में कमी लाने और वहान चालकों द्वारा सुरक्षित यातायाद को लेकर भागलपूर पुलिस की ओर से साकारात्मक पहल सुरू की गई गुरुवार को भागलपूर के रानी लक्षवी बाई चौक के समय इप्पी यातायाद पुलिस ने बिना हेलमेट बाइक चलाने वाले एवं बिना सील्ट बेल्ट के वहान चालकों को सुरक्षित यातायाद और ट्रफिक नियमों का पालन करने का पाट पड़ाया पुलिस ने वाहन चालकों को गुलाब का फूल देकर हमेशा हेलमेट और सील्ट बेल्ट बाँद कर वाहन चलाने की अपील की साथ ही कहा कि यदि सभी लोग ट्रफिक नियमों का पालन करेंगे तो उनके जानमाल की सुरक्षा सुनिस्चित होगी और सड़क दुरगटना में काफी कमी आएगी कई लोगों ने भी अपनी भूल स्विगार करते हुए आगे से ट्रफिक नियमों का पालन करने की बात कही मुख्यमित्री नितिस कुमार के जल्दीवन हर्याली अभ्यान को पुलिस पर सासन और आम जनता का का काफी सहयोग मिल रहा है इधर बिहार पुलिस सपता के तहद भागलपुर में स्स्प आसीज भारती के नेत्रित में कई कारिक्रम आयोवित किये गए जर्वाई परिवर्तन और परियावरन समरक्षन को लेकर पुलिस कपतान आसीज भारती भी कंभीर दिख रहे है एसेसपी ने एक तरफ जहां खूद मीराजब गाउं को गोदले रखा है वहीं दूसरी तरफ सभी थाना द्यक्स को अपने छेत्र में जन जात रुटता फैलाने का निर्देश दिया है इसी कड़ी में एसेसपी ने सनोखर अमडंडा और रसलपूर थाना छेत्र के तालावा को पुनरजीर भी एवं सौंदरी करन करने की बात कहीं भागलपूर फुलिस के द्वारा 22 फरवरी से लेगए 27 फरवी तक बिहार फुलिस सब्ता भागलपूर में काफी जोड़सोर से मनाया जा रहा है और इसमें बिभिन कारिकरम आयुजित किये गये हैं जिसमें एक जो कारिकरम है जल जीवन हरियाली से संबंदित उसमें सभी थानों को निरेज दिया गया कि वो अपने छेतर के कम से कम एक तालाब का उसको गोद लें और उसको पुनिल जीवित करते हुए उसका संद्री करन करा है इसी करम में कल हम लोग सनोखर थाना और अमडंडा थाना और रसलपूर थाना यहां पे गये थे और सनोखर और रसलपूर थाना के पास में ही थाने के ज़श्ट सटे हुए एक तालाब है जिसमें उसको स्वंद्री करन कराया जा रहा है और साथी साथ जो अमडंडा थाना है उस थाना क्यापपस के अंदर ही एक तलाब है जो पहले सूख गया था लेकिन उसको फिर से पुनर जिवित किया गया है जी हाँ अब आपके सर भागलपूर में विश्वस्तरिय पढ़ाई की सुविदा पहली बार जीडी गोईंग का पब्लिक स्कोल, सीबियस्सी कॉरिकोलम, नरसरी से सिवन्थ तक की पढ़ाई सेंट्रलाइस्ट एर कंडिशन कैंपस, एसी बस विच जीपियस औन सीसी टीवी चाहे आवासिय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सरवांगिन विकास के लिए पढ़ाई के साथ साथ योग, खेल, कला और ए लाइबरेरी भी हमारा पता है जिड़ी गोईंग का पब्लिक स्कॉल जीचो बिसनपूर भागलपूर, कॉंटेक्ट नमबर 7672-80010, एडमिशन इस गोईंग आन पुलिस परशासन की लाग कोसिस के बाद ही नगच्चिया में अपराद का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है गुरुवार को नगचिया के नया टोला कालोनी में वेवसाई चंग सेखर मंडल उर्फ पप्पू मंडल की गोली मार कर हत्या कर दी गई अपरादियों ने बिल्कुल करीब से वेवसाई को चेहरे पर गोली मारी जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई गटना के असपश्ट कारणों का अभी तक पता नहीं चला है अस्थानिया लोगा से मिली जानकारी के अनुसार गटना सतर के पास लगे सीसी टीवी कैमरे में दीखे फूटेज में पपू मंडल कुरकुरे खरीद कर पत्नी नीतु देवी के साथ घर वापिस जा रहा था इसी दोरान मुह में गमचा लगा कर आये दो युवक ने चंदल सेखर मंडल के करीब जाकर गोली मार दी नपकचियास्पी निधिरानी ने आसंका जताया कि जेल में बंद राजे सियादव ने अपने विस्तेदारों के माध्यम से मडर कराया है जो परिवार है उन पर केस सत्य पाया गया था और वो जो फादर है लड़की का राजे स्यादव जिसका नाम है उन्होंने अभी पीछे कोर्ट में सेंडर किया था तो उनका कुछ दुश्मनी था जिनके साथ आज ये घटना घटी रहा है तो अभी वो जेल में है लेकिन उन्होंने ही अपने रिष्तेदारों के माध्यम से घटना कायद कराई है इसमें सिसी टीव फूटेज के माध्यम से भी उनकी पहचान हम लोग करेंगे और परिवार वाले भी इसमें आई विटनेस हैं जिन्होंने देखा है तो जो भी इसमें आगे वैधानी कारवाई है वो इसमें की जाए तो फिलाल पुलिस मडर के हरे बिंदू की बारिकी से जाच कर रही है उर्दू निदे साले और उर्दू भासा भुसामी के संयुक तत्वधान में फरो के उर्दू सेमिनार और मुसाहरा कायोजन बांका में किया गया कारिक्रम की अध्यक्षता बांका के डीडीसी रवी प्रकास ने की वहीं मुख्य अतिति बियन मंडर विस्विद्याले के प्रतिकुलपती प्रोफेसर फारुक अली भागलपुर जिलागत संके कल्यान पदादीकारी राहुल कुमार डेलिगेट डॉक्टर साहिद रजा जमाल समेत कई अतित्यों ने दीप पर जुलिद कर कारिक्रम की शुरुआत की इसके बाद उर्दू अदब से जुले लोगों ने उर्दू भासा के विकास पर अपनी बात रखी वहीं डीडीसी रवी प् ज्यान का असर अब फुली डूमर में भी दिखने लगा है परखंड के उप्तरीकोजी पंचायत के बालादेव इठरी गाउं में दुर्जे सक्ती जीविका महिला संगठन द्वारा जन वित्रन परनाली इकाई का उतखाटन परखंड विकास प्रदादिकारी विकास कुमा संजीविनी संकुल सचीव सांती देवी, ग्रचे स्पाठक, सुनीता देवी, राजे सरंजन समेत कई लोग मवचूद थे सहीद चंतसेखर आजाद की कुनिति थीगे अफसर पर गुरूः को भागलपूर के आदमपूर्चों की स्थित चंतसेखर आजाद की पर्तिमा पर वीक हेर सोसाइटी की ओर से महल्यार बन किया गया संस्ता के सज़स्यों ने मथे जलाकर चंद्रसेखा राजाद और उनके द्राध देस के लिए किये गए योगदानों को याद किया इस दोरान युवाओं ने चंदसे का राजाद के पदचिन्नों पर चलने का संकल पलिया और कहा कि देश की आजादी में चंदसे का राजाद का भी महतुकुर्ण योगदान है और इन महापुरूसों से हम समों को प्रेड़ना लेनी चाहिए इस मौपे पर वी सु मिस्रा, कृती पूजन, मनीश चौबे, सोनल, मोनु सिंग समेथ काफी संख्या में वी केर सोसाइटी के कारिकरता मवजूद थे और अंद में चलते चलते एक में जड़ाते हैं आज़की एडलाइन्स पर अत्यार रूपट मामले में भागरपूर पुलिस ने दो अपरादियों को किया गिरफतार, टीम में सामिल पुलिस कर्मियों को एसेसबी करें को पुरस्कृत ब्यार पुलिस सब्ता के अंतिम दिन रख्तदान स्विर का वाया ज़ंग, पुलिस लाइन में रख्तदाताओं की उंडी लिए प्यूपी पिक्री मामले में गुल्पती पर उठ रहे हैं, सवाल पुरु परवारी गुल्पती ने कहा, राज़्पोन में होनी चाहिए मामले की जाँच छे सुत्री मांग को लेकर असा कारी करताओं ने जंकर किया परदर्शन, मांग पुरी नहीं होने पर अंदोलन तेज करने की दीचे तावने और पुलिस ने गुलाब देकर वाहन चालोको को संधाया यादा यादनिया, हेलमेट बहन कर पाइप चलाने की की अपी फिलाल इस गुरटिन में इतना हूँ, नमस्कार